आज के मैच में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलूरू ने 23 रनों से दिल्ली कैपिटल्स को हरा दिया। इस रोमान चक मैच में कोहली के 47 वे अर्दश्यतक से लेकर डेबुटेंट विशांक के तीन विकेट जैसे कई यादगार मॉमेंट से रहे। मिचल मार्श की गेन पर फिल्डर अमन खान ने शांदार फ्लाइंग कैच पकड़ा जिससे बैंगलूरू के कप्तान फाफ दू प्लसस कैच आउट हो गए। मिट विकेट पर तैनात अमन ने एक हाथ से ये कैच पकड़ा। बैंगलूरू को चेयर करने अनुषका शर्मा भी पहुंची। कोहली के अर्दिशतक के बाद अनुषका ने भी स्टैंड से उनके लिए चेयर किया। अपनी शांदार फिल्डिंग के दम पर अनुज रावत ने पहले ही ओवर मेर रॉयल चेलेंजर्स को विकेट दिलाई। सिराज की बॉल पर जब प्रतवी सिंगल लेने दोड़े तब रावत ने शांदार थो लगाया जिससे शौ रन आउट होकर पवैलियन लॉट गए। बैंगलूरू के रहने वाले बी सी स्य यद्दिक्ष रोजर बिन्नी सचिव जैशाह के साथ चिन्ना सौमी स्टेडियम में मैच देखने पहुंचे। इस हार के साथ दि